नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि एक साधारण ऐप डाउनलोड करने से आपका बैंक खाता खाली हो सकता है? आज हम बात करेंगे एक खतरनाक फ्रॉड के बारे में, जिसे कहते हैं APK फाइल फ्रॉड। इस फ्रॉड में होता यह है कि साइबर अपराधी आपको एक नकली APK फाइल भेजते हैं। ये फाइल किसी फेमस ऐप का क्लोन हो सकती है या कोई ऑफर देने का लालच देकर आपको फंसाती है। जैसे ही आप इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं, ये आपके फोन से आपकी निजी जानकारी चोरी कर लेती है। आपके ओटीपी, बैंक डिटेल और यहाँ तक कि आपके पासवर्ड भी चोरी कर लेते हैं। इसकी सबसे खतरनाक बात यह है कि ये ऐप आपके फोन पर पूरा कंट्रोल ले सकता है और फिर कुछ ही मिनटों में आपका बैंक खाता खाली हो जा हो जाएगा। आप देख सकते हैं बिजली बिल माफी योजना लिस्ट ऐसी ग्रुपों के अंदर बहुत सारी एप्लीकेशन घूमती रहती है। आप इनको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेते हैं तो आप इस धोखे के शिकार हो सकते हैं। जैसे पीएम किसान क्लोन साइन ये करके ऐसी एप्लीकेशन है बहुत सारी आ रही है। इन पे आपको क्लिक नहीं करना है, किसी भी हालत में आपको इन पर क्लिक नहीं करना है। पीएम किसान योजना केवाईसी, बहुत सारे लोग पीएम किसान केवाईसी योजना के बारे में जानना चाहते हैं तो इन एप्लीकेशनों पे क्लिक कर देते हैं और फिर वो फ्रॉड के शिकार हो जाते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है। जैसे सीएससी डिगी पे ऐप जो सीएससी से जुड़े रहते हैं वो नाम चेंज करके ये लोग एप्लीकेशन भेजते रहते हैं। ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशन आपके ग्रुपों में भी फॉरवर्ड होती होगी, लेकिन आपको इन पे क्लिक नहीं करना है। जैसे RMGB, BC agent app, APK, कोई भी फाइल के पीछे APK लिखा रहता है उस पर आपको क्लिक नहीं करना है। तो ये फ्रॉड फाइलें रहती है। जैसे ई मित्र सर्विस डॉट APK, तो जो भी APK फाइल रहती है आपको इनको डाउनलोड नहीं करना है। यदि फोन में डाउनलोड हो जाती है तो आपको पूरा खाता खाली हो सकता है। लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। मैं आपको बताता हूं कि इस फ्रॉड से कैसे बचा जा सकता है। गूगल प्ले स्टोर से ही ऐप डाउनलोड करें। अगर कोई आपको APK फाइल भेजता है उसे कभी भी डाउनलोड ना करें, ओनली फॉर प्ले स्टोर से करें। अनजान लिंक पर क्लिक न करें। सोशल मीडिया या ईमेल पर आए किसी भी संदिग्ध लिंक को इग्नोर करें।
ऐप्स को परमिशन देने से पहले सोचें, किसी भी ऐप को ज़रूरत से ज़्यादा परमिशन मत दें। फ़ोन में एंटीवायरस रखें, एक अच्छा एंटीवायरस आपके डेटा को सुरक्षित रख सकता है। आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि आपके दोस्त और परिवार भी सतर्क रह सकें। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही ज़रूरी जानकारी लाता रहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सावधान रहें, सतर्क रहें। धन्यवाद। जय श्री राम।